कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया में कोहराम मचा रखा है। लोगों को हर संभव कोरोना वायरस से बचाने की कोशिश की जा रही है। निजी स्तर पर भी कुछ लोग और समाज सेवी संस्थाएं सेवा में जुटे हुए हैं और मदद करते दिखाई दे रहे हैं। जब ऐसी तस्वीरें सामने आती हैं तो ये एहसास देती हैं कि इस दुनिया में बुरा हो तो अच्छा करने वाले लोग अभी भी मौजूद हैं। ऐसा ही एक वाकया सामने आया महाराष्ट्र के पुणे से। पुणे में कोरोना वायरस के सबसे ज़्यादा मरीज़ हैं। यहीं से एक बेहद खुश कर देने वाला मामला देखने को मिला। यहाँ के एक बिजनेसमैन को कोरोना वायरस हुआ था। अस्पताल में इलाज के बाद उन्होंने कोरोना को मात दे दी और फिर डॉक्टरों का एहसान चुकाने के लिए हॉस्पिटल में वार्ड बॉय की नौकरी करने लगे। सिक्योरिटी एजेंसी के पार्टनर जो कि हर महीने पैंसठ हज़ार से ज़्यादा कमाते हैं, पिछले कई दिनों से यहाँ मरीजों की देखभाल और साफ सफाई के काम में लगे हुए हैं, सिर्फ इसलिए कि कोरोना के मरीजों की सेवा कर सकें और खुद को कोरोना से ठीक करने में मदद करने वालों का एहसान उतार सकें। हम बात कर रहे हैं पुणे के रहने वाले पैंतीस वर्षीय सुभाष गायकवाड़ की, जो कोरोना से ठीक होने के बाद हॉस्पिटल में वार्ड बॉय की नौकरी के लिए अखबार में विज्ञापन देकर अप्लाई किया और इंटरव्यू के बाद उन्हें सिलेक्ट कर लिया गया। उनका कहना है कि भगवान ने स्वस्थ करके उन्हें दूसरा जीवन दिया है। उनका कहना है कि भगवान ने उन्हें स्वस्थ करके दूसरा जीवन दिया है और इस जीवन का वो कोरोना मरीजों की सेवा करने में उपयोग करना चाहते हैं। बता दें कि इस काम के लिए उन्हें बाकायदा पंद्रह हज़ार रुपये तनख्वाह भी मिलती है। गायकवाड़ मुंबई के एक सुरक्षा एजेंसी में पार्टनर है और उनके पास ढाई सौ से ज़्यादा कर्मचारियों की टीम है। एक कंपनी का मालिक होने के बाद ढाई सौ कर्मचारियों का बॉस होने के बाद भी वो रोज़ाना हॉस्पिटल आते हैं और वार्ड बॉय के रूप में अपनी सारी जिम्मेदारियां संभालते नजर आते हैं। अच्छी खासी कमाई करने वाले गायकवाड़ से जब कम वेतन के बारे में पूछा गया तो उनका कहना है कि मुझे कम वेतन से कोई ऐतराज़ नहीं, मेरा इरादा मानवता की सेवा करना है। जो बुरे दौर से गुजर रहे हैं मैं वही कर रहा हूँ। बता दें कि उनकी पत्नी सविता पीसीएमसी द्वारा संचालित पुणे के भोसारी अस्पताल में नर्स हैं। गायकवाड़ का कहना है कि मैं जीवन में एक डर से बच गया हूँ। अगर आप दुनिया में जीवित ही नहीं हैं तो पैसे का मतलब कुछ भी नहीं है। भगवान ने मुझे एक और अवसर दिया है, अस्पताल के लोगों ने मुझे नया जीवन दिया है और मैं इसे मरीजों की सेवा में बिताना चाहता हूँ। गायकवाड़ की ये कहानी लोगों के लिए प्रेरणादायी बन रही है और कोरोना के बिगड़ते समय में इस तरह का जज्बा एक जोश देता है इस महामारी से लड़ने का। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।